So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज बात करने वाले हैं NHPC को लेकर, और यहाँ पर अगर अभी तक आपने द Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर जब भी कोई अपडेट आती है डिविडेंड से लेकर, डिविडेंड शेयर से लेकर, बोनस शेयर से लेकर, या फिर किसी भी स्टॉक के लिए जो बिल्कुल कल गिरने वाला है या बढ़ने वाला है, उसके बारे में जो भी छोटी-छोटी अपडेट भी होती है तो हम इस चैनल पे आपको बता देते हैं। तो प्लीज़ बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि यहाँ पर नोटिफिकेशन पहले आप तक पहुँच जाए। तो गाइज़ यहाँ पर बिल्कुल हमारे Second Channel जो है लकीन, तो गाइज़ लकीन को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि लकीन पे आपको मिलने वाले हैं क्वालिटी कंटेंट्स। यहाँ पर मैं डालता हूँ फाइनेंस से रिलेटेड कुछ स्टोरीज़, और वहाँ पे उन स्टोरीज़ के बेसिस पे आपको पता चल जाएगा कि आने वाले टाइम में कौन से शेयर्स बढ़ेंगे उन स्टोरीज़ को सुन के। तो गाइस बिल्कुल इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साथ ही इसके भी बेल आइकन को दबा देना। यहाँ पर इस चैनल को अगर पे अगर आपको जाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ। तो गाइस बढ़ते हैं आगे और चलते हैं NHPC के ऊपर। सो गाइस आज बात होंगी NHPC लिमिटेड की। NHPC लिमिटेड अगर देखा जाए तो काफ़ी तगड़े कंसिस्टेंसी के साथ रिटर्न दे रहा है। तैंतीस रुपये का एक multibagger share है। देखा जाए तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर तैंतीस रुपये पचास पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। पच्चीस पैसे तक की बढ़त हमें देखने को मिली है। ज़ीरो पॉइंट पचहत्तर परसेंट के हिसाब से स्टॉक यहाँ पर ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आ रहा है। और ऐसे ही धीरे धीरे अगर ये स्टॉक बढ़ता रहा तो आने वाले टाइम में एक कब जो हमारे टारगेट्स तक पहुंच जाएगा पता भी नहीं चलेगा। और बिल्कुल तगड़ा ये शेयर है। और तैंतीस पॉइंट पैंसठ हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। नौ पॉइंट चौपन का P ratio, six point twenty percent का डिविडेंड भी ये स्टॉक देता है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो डिविडेंड आपको हर साल मिलने वाला है इस शेयर में, और इसके जो क्वार्टरली जो रिजल्ट्स आए थे वो भी यहाँ पर अच्छे ही हैं। तैंतीस रुपये साठ पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, तैंतीस रुपये पचानवे पैसे तक का आज हाई भी लगा है और बिल्कुल यहाँ पर बढ़त देखने को मिल रही है। सैंतीस रुपये साठ पैसे के आसपास का यहाँ पर हाई आपको देखने को मिलेगा। सो ये चौदह रुपये के प्राइस से हम बोल रहे हैं स्टॉक में ख़रीदारी करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर लेवल्स बिल्कुल तगड़े हैं। उन लेवल्स को अगर मैं आपको बताऊँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो। गाइस मैं कल के लेवल्स भी बताऊंगा, बट यहाँ पर एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे अगर लेवल्स अगर आप देखोगे तो काफ़ी शानदार लेवल्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। यानी अगर मैं कहूँ तो 2010 के बाद इस लेवल को अभी ये ब्रेक करता हुआ आपको नजर आएगा। यहाँ पर अगर देखोगे तो इन लेवल से स्टॉक यहाँ पर कंटिन्यू गिरा है। यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर जाके नीचे आया, फिर स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर स्टॉक ने यहाँ पर लिया एक रेजिस्टेंस, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक यहाँ से ऊपर गया गाइस, फिर नीचे आ रहा। हमें लग रहा था कि ये चौदह रुपये तक फिर से आएगा, बट ऐसा नहीं हुआ। बिल्कुल साइडवेज जाके एक मोमेंटम इसने क्रिएट किया और यहाँ से स्टॉक सीधा ऊपर की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस यहाँ पर हमने कई बार बोला है कि लेवल को ब्रेक करता है तो बिल्कुल आप बाइंग की ओर जाओ, बट यहाँ पर कई लेवल्स ऐसे बन रहे हैं, कई लेवल्स ऐसे पॉजिटिव बन रहे हैं जिनको देखकर ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में स्टॉक तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो NHPC है अभी काफ़ी धुआंधार काम कर रहा है गाइस। और यहाँ पर टाटा पावर को काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट भी इन्होंने दिया है और कई चार बड़े प्रोजेक्ट्स इनके यहाँ पर अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं, बिल्कुल उनका काम यहाँ पर चल रहा है। तो आने वाले टाइम में तो NHPC बिल्कुल बढ़ेगा ही बढ़ेगा। कल के लेवल्स की बात करें उससे पहले डे वन टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं कुछ पैटर्न्स आपके साथ शेयर करूँ तो कुछ इस तरीके के पैटर्न्स यहाँ पर बन रहे हैं जिनमें बिल्कुल ब्रेकआउट का सिनारियो है, साइडवेज गया है, ब्रेकआउट मिला, रिटेस्ट किया और जा रहा है ऊपर की ओर। तो यहाँ पर छत्तीस से सैंतीस रुपये का टारगेट तो मिलते मिल ही रहा है। यहाँ पर एक शॉर्ट टर्म बेसिस पे आप देखो तो यहाँ पर भी बड़ा ब्रेकआउट मिला था। यहाँ पर जैसे ही ब्रेकआउट मिला बिल्कुल स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जाने की तैयारी में है। तो pole and flag pattern type भी पैटर्न बन जाएगा यहाँ पर अगर मैं कुछ इस तरीके का पैटर्न बनाऊँ तो। बिल्कुल गाइस कल के लिए पॉजिटिव चीज़ें बताना ज़रूरी है। और वही अगर देखें तो यहाँ से स्टॉक नीचे आया था और हमने कल भी बताया था कि यहाँ पे अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन मोमेंटम है और अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ये हमारा कंफर्मेशन था। तो गाइस वही आप देख सकते हो इस लेवल को ब्रेक करते ही बिल्कुल बढ़त हमें देखने को मिली, चौंतीस रुपये तक जाने की पूरी पूरी इसकी कोशिश रही थी। और इस लेवल को ब्रेक किया जब इसने यहाँ पर तो रीटेस्ट करके ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जाने की कोशिश इसकी रहने वाली है। तो यहाँ पर भी कुछ उसी तरीके के पैटर्न है गाइस। तो यहाँ पर ब्रेकआउट तो बिल्कुल यहाँ पर मिला है और रिटेस्ट भी ऑलरेडी स्टॉक करता है, तो इस रेंज को जैसे ही ब्रेक करेगा तो यहाँ से काफ़ी तगड़ा मोमेंटम आ सकता है NHPC में। तो गाइस इस लेवल को तो बिल्कुल आप ध्यान में बिठा लो। तो बढ़ते आगे, कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े भी यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आने वाले हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हंड्रेड परसेंट जो लोग हैं वो यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं गाइस। और वही अगर बात करें यहाँ पर आ, क्या इसके वॉल्यूम्स है तो 69 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। स्टडी की बात करें 83 लाख का ट्रेड वैल्यू और 47 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। बिल्कुल यहाँ पर कंसिस्टेंसी के साथ खरीदारी चल रही है। प्राइस परफॉर्मेंस जो माइनस में हल्का सा दिख रहा था वन मंथ का, वो भी अब पॉजिटिव आ गया है ऊपर की ओर। तो बिल्कुल प्राइस परफॉर्मेंस भी अपसाइड की ओर मोमेंटम मोमेंटम बता रहे हैं, मोमेंटम शिफ्ट हो रहा है। तो बिल्कुल आने वाले टाइम में बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो गाइस अब बात कर लेते हैं हमारे डिविडेंड शेयर की। तो जो हमारा डिविडेंड वाला शेयर जो होने वाला है वो है Swaraj engines limited. Swaraj engines limited की बात करें तो ऑलरेडी ये स्टॉक सोलह सौ पाँच रुपये पे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और बिल्कुल यहाँ पर 800 परसेंट का डिविडेंड आपको मिलने वाला है स्वराज इंजन्स लिमिटेड में। बात करें तो यहाँ पर आज इसने रिटर्न दिए हैं काफ़ी ज़्यादा तगड़े। रिटर्न्स की बात करें गाइस तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अट्ठाईस रुपये पचपन पैसे तक स्टॉक बढ़ा है। One point eighty one percent के हिसाब से इसमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। बट यहाँ पर कहीं ना कहीं जो इसकी नेट सेल्स है, नेट सेल्स में काफ़ी बड़ा हमें फॉल देखने को मिला था। अप्रैल की बात कर रहा हूँ मैं, आ, उस टाइम काफ़ी बड़ा फॉल हमें देखने को मिला था। तो रीज़न क्या था? रीज़न है इस पैंडेमिक पैंडेमिक कोविड नाइन्टीन के कारण जो यहाँ पर गिरावट आई थी स्वराज इंजन्स में काफ़ी बुरी थी। यहाँ पर कई जो ऑटोमोबाइल से रिलेटेड कई जो सेक्टर्स थे, इंजन सेक्टर्स थे, उनमें भी काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, जिससे यहाँ पर इनकी नेट सेल्स भी डाउन गया है कहीं ना कहीं, बट अब ये बढ़ने की कगार पे है। और आईसीआईसीआई ने यहाँ पर अप्रैल उनतीस को टारगेट दिया था यहाँ पर सोलह सौ अस्सी रुपये का, और सोलह सौ अस्सी रुपये का टारगेट के आसपास है। ऑलरेडी सोलह सौ पाँच रुपये पे ट्रेड कर रहा है, बिल्कुल सोलह सौ अस्सी तक ये जाएगा ही जाएगा। तो यहाँ पर स्वराज इंजन्स की अगर बात करें तो सोलह सौ अस्सी रुपये का टारगेट तो मिल ही गया है और यह टारगेट बड़े फर्म आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने दिया है। तो गाइस यहाँ पर बिल्कुल टारगेट भी आपको मिल रहा है। बात करेंगे डिविडेंड की, तो डिविडेंड क्या मिलेगा, तो यहाँ पर बिल्कुल जो जैसे हमने बोला है कि 800 परसेंट का डिविडेंड मिलने वाला है, तो बिल्कुल फाइनल डिविडेंड इसमें मिलने वाला है। यहाँ पर हर साल ये डिविडेंड देता ही है, आप देख सकते हो इसकी डिविडेंड हिस्ट्री। दो जुलाई 2020 को भी इन्होंने दिया था, स्पेशल डिविडेंड मिला था एक जुलाई 2021 को। और एक जुलाई 2021 की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो पचास रुपये का फाइनल डिविडेंड दिया था। और गाइस साथ ही अगर बात करोगे तो 30 जून, हमेशा जुलाई में देता है, इस बार जून में दे रहा है, बिल्कुल जल्दबाजी यहाँ पर चल रही है। और अस्सी रुपये के आसपास का डिविडेंड है, यानी बिल्कुल परसेंटेज में देखा जाए तो यहाँ पर 800 परसेंट का ये डिविडेंड होता है। तो बिल्कुल यहाँ पर डिविडेंड दिया जा रहा है इनकी ओर से। तो बिल्कुल गाइस एक्स डेट है तीस जून, तीस जून से पहले अगर आप खरीदते हो तो आपको डिविडेंड यहाँ पर मिलने वाला है। वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.